हेलो नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Hindi Indian technology में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको Vivo Y11 में चार्जिंग प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे इसके बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश करना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको हमेशा देखने को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपके फ़ोन में चार्जिंग प्रॉब्लम आती है या फिर फेक चार्जिंग प्रॉब्लम आती है तो आप कैसे सॉल्व करेंगे इसके बारे में इसमें बताने वाला हूं। तो दोस्तों चार्जिंग कनेक्टर से जो पावर की सप्लाई इस पट्टे से होते हुए यहाँ पर आती है और इससे बैटरी कनेक्टर के पास आती है, और अगर वो सप्लाई आपके चार्जिंग कनेक्टर से बैटरी कनेक्टर तक नहीं पहुँच रही है, कहीं से ब्रेक हो गई है, तो आप उसे जंपर द्वारा कैसे बनाएंगे इसी के बारे में इसमें बताने वाला हूँ। तो दोस्तों ये हमारा चार्जिंग कनेक्टर लगा हुआ है और चार्जिंग कनेक्टर में जो इस तरफ से पहला पॉइंट दिया जाता है वो हमारा प्लस पॉइंट होता है, क्योंकि ये चार्जिंग कनेक्टर उल्टा लगा होता है। प्लस पॉइंट का जंपर आपको सबसे पहले इस वाले कैपेसिटर पर लगाना है। अगर यहाँ से भी आपके फ़ोन में चार्जिंग प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको प्लस वाले पॉइंट से एक जंपर लेना है और वो जंपर कहाँ करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं इस पट्टे के नीचे आपको चार पाँच पॉइंट दिख रहे होंगे। तो यहाँ पर मैं आपको एक बार क्लियर करके दिखा देता हूँ। तो आपको प्लस वाले पॉइंट से यहाँ पर जो पांच पॉइंट दिख रहे हैं आपको पहले वाले पॉइंट पर जंपर करना है, प्लस वाले पॉइंट से इस वाली डॉट पर जंपर कर देना है। ये हमारा प्लस पॉइंट का जंपर हो गया। और उसके बाद यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि ग्राउंड वाला इस तरफ से जो पहला पॉइंट होता है ये हमारा ग्राउंड होता है। तो माइनस वाले पॉइंट से आपको एक जंपर लेना है और वो जंपर आप चाहें तो यहाँ पर लगा सकते हैं, अगर यहाँ नहीं लगाना चाहते तो आप यहाँ पर भी लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों एक बार फिर से मैं आपको क्लियर करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपको जंपर कुछ इस तरह से करना है। इस तरह से जंपर करने पर आपके फ़ोन में चार्जिंग प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स ज़रूर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको हमेशा देखने को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।